नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है ashutosh, आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel A to Z ePathshala में। जैसा कि मैंने अपने पिछले staff nurse वाले वीडियो में बताया था, जिसमें मैंने नोटिफिकेशन के बारे में पूरा डिस्कशन किया हुआ है, जिन्होंने नहीं देखा है वो वीडियो देख सकते हैं, उनको सपोर्ट जानकारी मिल जाएगी। उसमें मैंने कहा था कि आपको मैं अगले वीडियो में OTR के बारे में कंप्लीट बता दूंगा। वन टाइम रजिस्ट्रेशन जो ये आपका होना है uppsc में, उसके बारे में बता दूंगा। बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन भी थी कि कैसे क्या-क्या करना है, तो इसलिए मैंने कहा था एक अगले वीडियो में आपको उसके बारे में स्टेप बाय स्टेप मैं बताऊंगा, जिससे आपको form भरने में बहुत ही आसानी हो जाएगी। तो इस वीडियो में हम उसी को जानते हैं। सबसे पहले आप गूगल में जैसे uppsc site, अ, सर्च करेंगे तो U P P S C dot N I C dot in ये आपकी वेबसाइट खुल जाएगी। ये खुलने के बाद में आप जब ये वेबसाइट खुल जाएगी तो आप उसके होम पेज में ही देखेंगे कि होम पेज में आपको मिलेगा ऑप्शन OTR का, ये वाला ऑप्शन आपको मिल जाएगा, जिसमें व-, वन टाइम रजिस्ट्रेशन देखिए लिखा हुआ है फॉर एप्लीकेंट। तो इस पे आप जब क्लिक करेंगे तो इस पे क्लिक करने के बाद में आपको अगला नेक्स्ट पेज मिलेगा ये। तो वन टाइम रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करने के बाद में अगला पेज ये आपको दूसरी वेबसाइट पे ले जाएगा और अगला पेज आपका OTR वाला खुल जाएगा, जिसमें आपको ये स्टेप दे रखे हैं कि कैसे आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, फिर लॉगिन करेंगे और वेरीफाई डिटेल होगी, फिर उसके बाद में फाइल डिटेल्स होंगी। ठीक, ये सारी चीज़ें हैं। और रजिस्ट्रेशन के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चाहिए क्या क्या चीज़, वैलिड ईमेल आईडी आपको चाहिए, एक वैलिड मोबाइल नंबर चाहिए, क्योंकि इन दोनों पे ओटीपी जाएगा, आपको रजिस्ट्रेशन वो ओटीपी से वेरीफाई करना पड़ेगा। और आधार नंबर की लास्ट छः डिजिट चाहिए और पर्सनल डिटेल्स आपकी जो भी हैं, नाम पता एड्रेस और क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस, जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें आपको इसमें चाहिए होंगी, जो इनको सब भरने से पहले अपने साथ में रख लीजिएगा, तब फिर इस form को आगे भरना शुरू करिएगा। ठीक, तो जब ये सब चीज़ें आप, अ, करेंगे तो इसमें देखिए यहाँ पे आगे दे रखा है, यहाँ पे रजिस्टर नाउ यहाँ पे ऑप्शन दे रखा है। ठीक, नया जिसको रजिस्टर करना है तो यहाँ पे ये ऑप्शन है, इस पे क्लिक करेंगे तो आप रजिस्ट्रेशन वाले form पे पहुँच जाएंगे और वहाँ पे रजिस्टर करना रहेगा। जो लोग पहले इससे पहले और रजिस्टर कर चुके हैं उनको अगर उसमें कुछ चेंजेस करने हैं, कुछ भी करना है तो वो यहाँ पर आप लॉगिन कर सकते हैं। उनके पास लॉगिन आईडी और पासवर्ड होगी तो वो अपना लॉगिन यहाँ से कर सकते हैं। लेकिन यहाँ तक पे ज़्यादातर स्टूडेंट जिनको पहली बार रजिस्ट्रेशन करना है उन्हीं को ही कन्फ्यूजन है, तो वो आप यहाँ पे रजिस्टर नाउ पर क्लिक करेंगे और अगले पेज पर पहुँच जाएंगे। अब अगले पेज में आप देखेंगे कि इस तरह से form रहेगा। ठीक, ये form में आप जब अगले पेज में देखेंगे तो यहाँ पर देखिए सारी इन्फॉर्मेशन भी दे रखी है, वैसे तो कैसे कैसे फिल करना है। यहाँ पे registration, OTR, और एप्लीकेशन क्या क्या चीज़ चाहिए, ये इसमें form में भरना है, फिर लॉगिन करना है, फिर वेरीफाई डिटेल्स करना है, फिर डैशबोर्ड आ जाएगा जिसमें आपको सारी चीज़ें अपनी इन्फॉर्मेशन भरनी है। तो ये देखिए इसमें आपका form रहेगा। तो जब इसको आप यहाँ पे ईमेल डालेंगे, यहाँ मोबाइल नंबर अपना डालेंगे और वेरीफाई ईमेल मोबाइल करेंगे तो एक नई विंडो खुल जाएगी उसी के ऊपर। तो इस ये नई विंडो किस टाइप की रहेगी, इस टाइप की रहेगी। ठीक, इस नई विंडो में आपको बता दें तो इस नई विंडो में आप जब देखेंगे तो कुछ लोगों को ये दिक्कत आ रही है कि इसमें ये नीचे जो ऑप्शन आना चाहिए सबमिट करने के लिए, आगे वेरीफाई करने के लिए, ये ऑप्शन नहीं मिल रहा था गूगल क्रोम में। ये हमने भी करके देखा तो हमें गूगल क्रोम में हमें भी नहीं मिल रहा था। तो ये स्क्रॉल भी नहीं हो रहा था। जब स्क्रॉल कर रहे थे तो इधर पीछे वाला ये पेज पूरा स्क्रॉल हो रहा था। तो ये समस्या का सामना मैंने भी किया है और शायद हो सकता है कुछ लोग को और भी कर रहे हैं और कुछ लोगों के में हो सकता है ना दिक्कतें आ रही हो। तो जिनके में दिक्कत आ रही, कुछ लोगों ने मुझे बताया कि हाँ ये दिक्कत आ रही, तो उसके लिए आप इसको मोज़िला फायरफॉक्स में खोलिए। उसमें देखिए ये छोटी सी विंडो थोड़ी सी नीचे दिखाई दे रही है ऑप्शन आपका क्लिक करने के लिए यहाँ पर, तो उस पर क्लिक कर देंगे तो आप अगले पेज पे पहुँच जाएंगे। या फिर एक जगह मैंने देखा था उसको मिनिमाइज़ करके भी कर रहे थे तो भी ये ऑप्शन आया जा रहा था। ठीक, तो ये भी आप कर सकते हैं। तो ये form में आप जब इसको वेरीफाई कर लेंगे, देखिए वेरीफाई करने के लिए ये मेरा वेरीफाई हो गया है, तब यहाँ पे इस तरह का टिक लग जाता है। अगर जब आपका वेरीफाई नहीं होगा तो देखिए इस तरह का आएगा और ये गूगल क्रोम में जो है इस तरह से आपका आएगा और गूगल क्रोम में इस तरह से दिखाता है। ठीक, यहाँ पे आपको ये दिखाएगा कि यहाँ वेरीफाई मोबाइल नंबर पे क्लिक करेंगे तो ये टाइमिंग आ जाएगी, यहाँ पे ओटीपी आप भरेंगे तो इस तरह से वेरीफाई हो जाएगा। ये चीज़ है। ठीक, और यहाँ पे देखिए वो ऑप्शन ही नहीं दे रहा है, इस तरह से गूगल क्रोम में ये दिक्कत हमें दिखा रहा था। ठीक, तो फिर ये आप इस तरह से भर सकते हैं, कर लीजिएगा। जब ये दोनों वेरीफाई हो जाएंगे आपके तो ये आपका नीचे का ऑप्शन खुल जाएगा, ये पूरा नीचे का पूरा पोर्शन ये खुल जाएगा, जिसमें आपको यहाँ पर अपनी फ़ोटो अटैच करनी रहेगी, अपलोड करनी रहेगी। यहाँ पे सिग्नेचर क्रॉप करके अपलोड करने रहेंगे प्रॉपर, अलग से क्रॉप करने की ज़रूरत नहीं है आपको, उसमें दिखाता है, उसमें छोटा बड़ा करके आप क्रॉप करके उसको अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पे ये अपलोड कर लीजिएगा। फिर उसके बाद में आगे देखिए ये सारे जब इसको अपलोड कर देंगे तो आगे के ये सारे ऑप्शन जितने जो अभी डीएक्टिवेट आपको दिखा रहा है, क्योंकि यहाँ पे हमने अभी नहीं किया हुआ है तो इसलिए ये सारे डीएक्टिवेट ऑप्शन दिखा रहा है जिन पे आप क्लिक नहीं कर सकते। पहले वेरीफाई नंबर और वो सब करना है, उसके बाद ही इन पे कर सकते हैं। तो ये जब ऑप्शन आपके आएंगे तो यहाँ पे आधार नंबर भर दीजिएगा, यहाँ पे फर्स्ट अपना नाम भरना है, एप्लीकेंट की पर्सनल डिटेल्स हैं जिनमें आपको फर्स्ट नेम भरना है, फिर यहाँ मिडिल नेम जिनका हो वो भरेंगे, नहीं तो लास्ट नेम जिनका है वो भर देंगे। ठीक, यहाँ पर मिडिल नेम नहीं है तो मिडिल नेम छोड़ दीजिएगा। और फिर यहाँ पे जेंडर इसमें सेलेक्ट करिएगा, फिर यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ आपको सेलेक्ट करना है अपनी, और यहाँ पर आप डोमिसाइल अगर यूपी के हैं तो आप यहाँ पे यूपी हो, नहीं तो अदर स्टेट के हैं तो जो अदर स्टेट सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसमें से होम डिस्ट्रिक्ट यहाँ बता दीजिएगा, कैटेगरी आप बता दीजिएगा अपनी जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस जो भी कैटेगरी है यहाँ पर कैटेगरी सेलेक्ट कर लीजिएगा। फिर फादर की डिटेल यहाँ पे पूछी गई है कि एप्लीकेंट फादर, ठीक, यहाँ पे फादर्स नेम पूछा गया है, फादर की डिटेल पूछी गई है, जिसमें से आप फादर का नाम, यहाँ पर फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और यहाँ पर लास्ट नेम, ये सब चीज़ें भर देंगे। इसी तरीके से एप्लीकेंट मदर नेम, यहाँ पे mother name, middle name, last name mother का ये भर दीजिएगा। फिर उसके बाद अपना हाई स्कूल क्वालिफिकेशन के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन देनी है कि किस बोर्ड से आप पास हुए हैं, ईयर ऑफ पासिंग क्या है, फिर यहाँ पे हाई स्कूल का आपका रोल नंबर क्या था, ये सारी चीज़ें यहाँ पे भरने के बाद में ये आप वेरिफिकेशन कोड, ये जो कैप्चा दे रखा है इसको यहाँ पर भर दीजिएगा सही सही, और उसके बाद में ये रजिस्टर बटन है जिस पर आप क्लिक कर दीजिएगा और आपका रजिस्टर हो जाएगा। ठीक, रजिस्ट्रेशन वाला इस तरह से आपका ये वाली विंडो खुल जाएगी, confirmation OTR registration, your details are submitted successfully under OTR process. ठीक, ये एक चीज़ खुल जाएगी। फिर उसके बाद आप click here to login करेंगे तो यहाँ पे जब click here to login करेंगे तो यहाँ पर आपको लॉगिन करने पे ओटीपी जाएगा आपका। ठीक, लॉगिन वाला पेज देखिए इस तरह से रहेगा, जिसमें आप यहाँ पे थ्रू मोबाइल नंबर और ओटीपी करेंगे तो यहाँ पर आप अपनी ओटीपी ईमेल, अपनी ईमेल आईडी डालिएगा और यहाँ पे ओटीपी सेंड होगा। ठीक, यहाँ आईडी में मोबाइल नंबर डालिएगा। ठीक, और उसके बाद में यहाँ पे ओटीपी सेंड करके आप जो इसका ओटीपी आएगा ओटीपी डाल करके यहाँ वेरिफिकेशन करेंगे तो यहाँ पे आपका ये वाला पेज खुल जाएगा, पासवर्ड चेंज करने वाला। यहाँ पे पासवर्ड चेंज करने वाला खुल जाएगा तो नया पासवर्ड आप लॉगिन करने के लिए यहाँ पे नया पासवर्ड चेंज करके अपना जो डालना हो, एक बार पासवर्ड यहाँ पे रीटाइप पासवर्ड करिएगा, फिर यहाँ कैप्चा भर दीजिएगा। ये सब करने के बाद में सबमिट कर देंगे। जब सबमिट करेंगे तो आपने जो नया पासवर्ड रखा है वो आपका नया पासवर्ड आ जाएगा। ठीक, फिर उसके बाद में आप लॉगिन कर सकते हैं, चाहे ईमेल से कर दीजिए, ईमेल आईडी से पासवर्ड से, या फिर मोबाइल नंबर जैसे भी करना चाहें उस तरह से मोबाइल नंबर और आईडी से करना चाहें तो उससे भी कर सकते हैं, ओटीपी के थ्रू हो जाएगा। ठीक, फिर आगे जब खोलेंगे, लॉगिन कर लेंगे तो आपका ये पहला पेज खुलेगा जिसमें आपको अदर पर्सनल इंफॉर्मेशन देनी रहेगी। ये पेज इस तरह से खुल जाएगा। ठीक, तो ये पेज जब खुलेगा आपका तो इसमें आपको अपनी सारी डिटेल्स भरनी है, जैसे कि यहाँ पर सिटीजनशिप आपको भरनी है, नेशनैलिटी, यहाँ मैरिटल स्टेटस और फ्रीडम फाइटर, एक्स सर्विसमैन, अगर सर्विसमैन एक्स सर्विसमैन है तो यहाँ पे आपको ड्यूरेशन भरनी पड़ेगी, नहीं है तो नो सेलेक्ट कर दीजिएगा। अगर ई डब्ल्यू एस में आते हैं तो यस करिएगा, नहीं आते हैं तो नो करिएगा। यस करेंगे तो आपको यहाँ पर ई डब्ल्यू एस कैटेगरी और E W S certificate number और डेट और इस अथॉरिटी नेम, ये सारी चीज़ें आपको भरनी पड़ेंगी। और उसके बाद में फिजिकल हैंडीकैप के लिए है, अगर यस हैं आप तो फिर यस करिएगा, नहीं तो नो कर दीजिएगा, नहीं तो फिर यहाँ पर उसकी सारी कैटेगरी दे रखी है वो आपको पूरा इसमें से सेलेक्ट करना पड़ेगा। इसी तरीके से अगर स्किल्ड प्लेयर हैं आप यूपी के तो फिर यहाँ पर यस कर दीजिएगा, नहीं तो नो कर दीजिएगा। लेवल ऑफ प्लेयर पूछेगा आपसे कि किस लेवल के नेशनल और कहाँ के हैं। एनसीसी आपने ले रखी है तो एनसीसी कैटेगरी।
ठीक, और उसके बाद में गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं अगर जो लोग, वो यहाँ पर यस कर देंगे। यहाँ पर आप अपनी डेट सर्विस ड्यूरेशन डाल देंगे। अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं है तो आपको यहाँ पे नो कर दीजिएगा। ठीक, अगर डिबार्ड हुए हैं कभी भी यूपीपीएससी से, तो ज़्यादातर लोग तो ऐसे नहीं होंगे, हैं, अगर डिबार्ड हुए हैं फिर भी तो ये भर दीजिएगा और कब आपकी डिबार जो है वो कंप्लीट हुआ है वो यहाँ पर डेट डाल दीजिएगा और सेव एंड नेक्स्ट जो है ये कर दीजिएगा। जब सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे तो उसके बाद में अगला पेज खुलेगा आपका, जिसमें कम्युनिकेशन डिटेल्स खोलनी होगी। इसमें देखिए ऐसे कुछ था कि यहाँ पे भी सारे ऑप्शन जो इकट्ठे नहीं दिखा रहा था, और जब अभी कम्युनिकेशन डिटेल्स भर देते हैं तो आगे जो है फिर वो ऑप्शन अपने आप से दिखाने लगेगा। अभी आपको हम इसको भी दिखाएंगे। इसमें देख लीजिए कौन कौन सी चीज़ें भरनी है। तो यहाँ पे देखिए कम्युनिकेशन डिटेल्स में मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी आप भर चुके हैं, वो पहले से ही आएगा। और अगर अल्टरनेट मोबाइल नंबर डालना चाहते हैं तो अल्टरनेट मोबाइल नंबर डाल दीजिएगा। फिर अगला आएगा पेज, अगला जो रहेगा उसमें केयर ऑफ नेम डालिएगा यहाँ पर एड्रेस में, ठीक, अपने पिताजी का नाम। फिर उसके बाद में एड्रेस लाइन जो है यहाँ पर आप दो एड्रेस, यहाँ पे स्टेट नेम, यहाँ डिस्ट्रिक्ट नेम, यहाँ तहसील, यहाँ पे अगर शहर में है तो शहर वाला अर्बन, और अगर गांव में है तो रूरल टिक कर दीजिएगा, पुलिस स्टेशन, ये सब चीज़ें आप इसमें पिन कोड, फिर यहाँ पे स्ट्रीट नेम और हाउस नंबर है अगर तो ठीक है, नहीं तो स्टार नहीं लगा हुआ है तो इसमें कोई भरने की ज़रूरत नहीं है। पिन कोड लेकिन आपको भरना ज़रूरी पड़ेगा। अगर करस्पॉन्डेंस और आपका परमानेंट एड्रेस सेम है तो यहाँ पे सेम टिक कर दीजिएगा, नहीं है कहीं और रह रहे हैं वहाँ पे आप अपना इसके वो चाहते हैं कि लेटर वेटर कुछ भी आए तो वहाँ आए, तो वो यहाँ पे दूसरा एड्रेस भर दीजिएगा, परमानेंट एड्रेस में दूसरा भर दीजिएगा। सेम अगर हो तो सेम पे टिक कर देंगे तो नीचे भी वो सारा एड्रेस आ जाएगा। ठीक, फिर उसके बाद में अगला जैसे ही करेंगे तो देखिए ये हमने किया था, तो फिर ये देखिए सारी चीज़ें आ गई थी। पर्सनल डिटेल पे क्लिक हो रहा था, है यहाँ पे ये देखिए आ गया, अदर पर्सनल डिटेल्स आ गई, सारे इस तरह से खुल के आ गया था अगले पेज में। लेकिन तब तक में जब है तो एक ही एक दिखा रहा था। तो इसी तरीके से ये सारी चीज़ें देखिए मैंने भर ली थी अपनी। फिर आगे ये भरने के बाद में अगले पेज पे जाते हैं, तब यहाँ पे ये सारी चीज़ें भर दिया था। देखिए अर्बन जब सेलेक्ट करेंगे तो आपको यहाँ पर नगर निगम, नगर पंचायत और ये मोहल मोहल्ला नेम, ये सारी चीज़ें भी आपको इसमें भरनी पड़ेंगी, वार्ड नंबर, ठीक, ये सब चीज़ें भरनी पड़ेंगी। ये भी देख लीजिएगा, पता कर लीजिएगा, इसको भी भर दीजिएगा। ठीक, फिर अगले पेज में जब जाएंगे तो आपका अगला है कम्युनिकेशन डिटेल सारी हो गई आपकी। तब इसके बाद में आप भरना है क्वालिफिकेशन डिटेल्स। ठीक, क्वालिफिकेशन डिटेल्स में आपका तीन ऑप्शन है, एकेडमिक है, प्रोफेशनल है, वोकेशनल क्वालिफिकेशन है। तो एकेडमिक सबको पता है, ठीक, कि यहाँ क्या क्या चीज़ें अब भरनी है, हाई स्कूल इंटर वाली सारी चीज़ें भरनी रहेंगी आपको। एक तो हाई स्कूल वाला जो आपने यहाँ सेलेक्ट कर रखा है तो वो यहाँ से सेलेक्ट हो जाएगा। ये देखिए इसमें अगर आपको कुछ भी एडिट करना है तो आप यहाँ पे एडिट बटन है जिसमें आप एडिट करके अपने सब्जेक्ट, मार्क्स, ये सारी चीज़ें आप इसमें फिल कर सकते हैं, भर दीजिएगा। ठीक, वहाँ पे जो आपने नंबर डाला था और ईयर ऑफ पासिंग डाला था वो दोनों चीज़ें यहाँ पर आ गई थी। ठीक, ये दोनों चीज़ें यहाँ पर आ गई। अब इसके बाद में आप जो भी चाहें इसमें एडिट करके सब्जेक्ट भर सकते हैं। उसके बाद में इसमें और भी अपनी डिटेल्स जो भी क्वालिफिकेशन आप इंटर भी इसमें डाल सकते हैं, इंटरमीडिएट। फिर उसके बाद प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन में आपने जो प्रोफेशनल अगर कुछ कर रखा है जो चीज़ें, वो आप इसमें प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन भरिएगा। वोकेशनल एक्स्ट्रा जो चीज़ें आपने कर रखी हैं वो वोकेशनल में भर लीजिएगा। देखिए प्रोफेशनल वाले में देखिए ये सब चीज़ें आ रही हैं, तो इस तरह से यहाँ पे qualification level, qualification stream, qualification course, ये सारी चीज़ें आप इसमें से भर सकते हैं। ठीक, यूनिवर्सिटी नेम और ये सारी चीज़ करके ऐड करेंगे तो जब आप ऐड करेंगे तो ये आपका सेलेक्ट हो जाएगा प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन, वो भी नीचे शो करने लग जाती हैं। ठीक, इसी तरीके से वोकेशनल वाली क्वालिफिकेशन भी आप भर सकते हैं, वो भी भर लीजिएगा। फिर आगे अगला आता है पेज जिसमें आपका फ़ोटो और सिग्नेचर है। फ़ोटो और सिग्नेचर चेंज करने के लिए अगर चेंज करिए, नहीं तो जो आपने सेलेक्ट कर दी है वो वहाँ से सेलेक्ट जो पहले अपलोड की थी वही यहाँ पर आपको शो हो जाएगी। ठीक, आगे बढ़ जाइएगा। आगे पेज में जब बढ़ेंगे तो आप अगर आप ये एक्सपीरियंस जो भी है आपके पास में वो यहाँ पे एक्सपीरियंस डिटेल भरनी है आपको। एम्प्लॉयर नेम जो नियोक्ता है आपका वो इसमें भर दीजिए, नेम ऑफ एड्रेस भर दीजिए, ऑर्गेनाइजेशन कॉन्टैक्ट नंबर इसमें भरना है। ये ज़रूरी नहीं है ये चीज़ें, ये भी नहीं ज़रूरी है कि नहीं आप परेशान हो के ऑर्गेनाइजेशन कॉन्टैक्ट नंबर हम पहले ढूंढें और मोबाइल नंबर ढूंढें, नहीं है तो नहीं, जिस पे स्टार नहीं लगा है तो यहाँ पर आप मेन जो है नेम एंड एड्रेस और एम्प्लॉयर, ये दो चीज़ें आप भरनी ज़रूरी हैं, बाकी ये सारी चीज़ें नहीं भरेंगे तो भी काम चल जाएगा आपका। ठीक, इसी तरीके से एम्प्लॉय डिटेल्स यहाँ पे भर देनी है, आप किस पोस्ट पे काम कर रहे हैं, डेजिग्नेशन, ग्रेड पे क्या है आपकी, बेसिक सैलरी क्या है, ग्रॉस सैलरी क्या थी आपकी, वर्क टाइप क्या था, डेट ऑफ ज्वाइनिंग क्या थी, डेट ऑफ लीविंग क्या है, नेचर ऑफ अपॉइंटमेंट क्या है, प्लेस वर्क, ये सारी चीज़ें आपको इसमें भरनी है। सेव बटन आएगी, इस पर सेव कर दीजिएगा और अगले पेज पे बढ़ जाइएगा। अगले पेज में आएंगे तो लॉक एंड फाइनल सबमिट के लिए है, जितनी डिटेल आपने भरी है ये देखिए, ये पूरा अगर स्क्रॉल करेंगे इसको नीचे तो यहाँ पे आपने जितनी डिटेल भर रखी है वो सारी चीज़ें आपको इसमें दिखाएगा। अगर आपको सारी चीज़ें सही लगती हैं तो आप इसको फाइनल सबमिट कर सकते हैं, नहीं सही लगती हैं तो जो एडिट वाले बटन रहेगा उस पर एडिट पे जा करके आप इसमें एडिट कर सकते हैं। ठीक, अगर इसमें देखिए यहाँ पर आप जब सब चीज़ें सही हो जाएं तो यहाँ पे टिक कर दीजिएगा इन तीनों बॉक्सेस में। ये तीनों बॉक्सेस में जब टिक कर देंगे तब इसके बाद और इसको प्रिंट करना चाहें तो आप प्रिंट भी कर सकते हैं अपना एप्लीकेशन। ठीक, ये प्रिंट हो जाएगा। लॉक एंड फाइनल सबमिट यहाँ पे क्लिक करिएगा, आपका फाइनल सबमिट हो जाएगा। ठीक, और जहाँ पे भी अगर मान लीजिए कहीं पे भी कोई दिक्कत आपको समझ में आ रही है तो डायरेक्टली यहाँ पर से क्लिक करके भी आप जा सकते हैं। यहाँ से क्लिक करेंगे उस वाले में, जिस वाले में क्लिक करेंगे उस वाले में जाके वहाँ पे एडिट कर दीजिएगा तो ये आपका एडिट हो जाएगा यहाँ से। ठीक, फिर उसके बाद में आगे बढ़ते हैं, मैं जब लॉक और फाइनल सबमिट हो जाएगा तो फिर अगर आपको तुरंत OTR number generation करना है तो जब ये सब फाइनल सबमिट होने के बाद में यहाँ लॉक होने के बाद में आपका यहाँ पे ये ऑप्शन दिखाई देगा, एक ऑप्शन कि यहाँ इमीडिएट आप OTR नंबर जनरेट करना चाहते हैं तो ये OTR नंबर तुरंत इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से ये OTR नंबर जनरेशन स्टेप दिखाएगा। तो आपने ईमेल वेरीफाई करा लिया है, मोबाइल नंबर वेरीफाई हो ही चुका होगा आपका जब वो OTP से के थ्रू। फिर पर्सनल डिटेल्स आपने पूरी भरी दी है, फ़ोटो अपलोड कर दिया है, सिग्नेचर अपलोड कर दिया, इतनी चीज़ें जब आपने कर दी सब पे यस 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 लिख के आ जाएगा। तो फिर जब इस पर क्लिक करेंगे तो इमीडिएट वाले आपका जनरेशन हो जाएगा, OTR नंबर इमीडिएट भी जनरेट हो जाएगा है। और उसके बाद में अगर नहीं करते हैं तो एक दो एक दिन में दो दिन में हो जाता है और यहाँ पर आपका वो स्टेटस चेक कर सकते हैं उससे, ठीक। तो इस तरह से ये चीज़ें होंगी। अब अगर बीच में हाई स्कूल वाली जो डिटेल बताया था मैंने आपको, तो वहाँ पे उसको ऐड करना होगा, तो जब उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से एक एक सब्जेक्ट करके वहाँ पे मार्क्स और ग्रेड सब चीज़ें ऐड करके ऐड बटन दबाएंगे तो ऐड होते जाएंगे उसमें सारे मार्क्स और आपके वो सब चीज़ें ऐड हो जाएंगी, ठीक। तो ये चीज़ें आपको इस तरह से आप इस form को भर सकते हैं। बाकी अगर इसमें भी फिर भी कोई आपको कन्फ्यूजन होती है कहीं पे तो एक बार पढ़ लीजिएगा, ये सब चीज़ें लिखी रहती हैं, पढ़ लीजिएगा, उससे समझ में आ जाएगा। नहीं अगर कोई समझ में आता है तो आप जो है इसमें कमेंट करिएगा कमेंट बॉक्स में, मैं आपको फिर वो अगले वीडियो में बना करके आपकी हेल्प ज़रूर करूँगा। जो भी चीज़ें होंगी आप इसमें कमेंट ज़रूर करिए, मैं आपकी पूरी सहायता करूँगा जिससे आपका कोई भी गड़बड़ी ना हो। और जब तक एकदम प्योर श्योर ना हो जाइएगा, आप चाहे आपको अगर कोई कन्फ्यूजन फिर भी रहती है तो आप uppsc को भी मेल कर सकते हैं, उसका मेल आईडी भी दे रखी है, कॉल नंबर दे रखा है, आप उस पर भी कॉल करके पता कर सकते हैं, ठीक। वो भी पता करके उसके बाद में भरिएगा, इसलिए गलत form मत भरिएगा, नहीं तो बाद में दिक्कतें होती हैं। जब आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाता है तब उसमें दिक्कतें होती हैं, तो ये ऐसा मत करिएगा। और जो कन्फ्यूज़न होती है आप पूछ सकते हैं सारी जगह से। मिलते हैं अगले वीडियो में। मैं आपको अगले वीडियो में इसको कंप्लीट पूरा form kaise भरना है OTR के बाद में वो बताऊंगा। और इसके बहत्तर घंटे के बाद में ही आप इसको form भरिएगा, क्योंकि उसमें लिखा हुआ है, तो कुछ गड़बड़ी हो उससे अच्छा है कि आप उसको जैसा लिखा है वैसे हिसाब में ही भरिए और form जल्दी भरने की कोशिश करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, धन्यवाद। और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, कुछ लोगों को शेयर ज़रूर करिएगा।